हेलो दोस्तों, Gyan ki dukan में आपका फिर से स्वागत है। आज इस वीडियो में हम लोग Lucent gk सीरीज के प्रियम्बल टॉपिक से इंपॉर्टेंट MCQs देखेंगे। प्रियम्बल जो है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का पहला पेज होता है, इसको हम लोग समरी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन भी कहते हैं। और इससे रिलेटेड क्वेश्चन हमने देखा भी था, जब हमारे Constituent Assembly के अंदर हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बनाया जा रहा था तो 13 दिसंबर 1946 प्रियम्बल जिसको आज हम जानते हैं, इसी का ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन 13 दिसंबर 1946 को जवाहरलाल नेहरू द्वारा ये रेजोल्यूशन पास किया गया था। बाद में हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का हिस्सा बना। तो ये पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला question, of the following words in the preamble of the constitution in India which was not inserted through the constitutional forty second amendment act 1976। आपको ये बताना है इसमें से कौन सा ऐसा वर्ड है जो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1976 में ऐड नहीं किया गया था। तो मैं आपको बताता चलूँ, जो प्रियम्बल के अंदर सिर्फ एक ही बार अमेंडमेंट हुआ है, वो भी फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1976 के द्वारा। इस अमेंडमेंट के द्वारा कई सारी चीज़ों में अमेंड किया गया, लेकिन अगर हम प्रियम्बल की बात करें तो प्रियम्बल में तीन वर्ड्स का इंसर्शन हुआ। वो तीन वर्ड्स कौन कौन सा था? सोशलिस्ट, सेक्युलर एंड इंटीग्रिटी। तो सोशलिस्ट, सेक्युलर एंड इंटीग्रिटी, ये तीन वर्ड्स का एडिशन हुआ था। आप देख सकते हैं ऑप्शंस के अंदर सोशलिस्ट, सेक्युलर, इंटीग्रिटी ऑलरेडी है, तो कौन सा नहीं है? ऑब्वियस सी बात है डिग्निटी जो मेंशन है सी में, सो ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट चला जाएगा। फिर आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, at the time of enactment of the constitution which one of the following ideals were not included in the preamble. तो जो सेकंड क्वेश्चन है आपको ये बताना है इसमें से कौन सा आइडियल जो है वो हमारे प्रियम्बल में इंक्लूड नहीं करता था जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया, राइट। जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बना था, ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन का प्रियम्बल हमारा ये है और ये उसके बाद का प्रियम्बल है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे लिबर्टी, इक्वालिटी, जस्टिस यहाँ पे ऑलरेडी है और ये भी यहाँ पर था, देख सकते हैं आप यहाँ पे जस्टिस, लिबर्टी, इक्वालिटी, मतलब इसके अंदर चेंजेस नहीं देखने को मिला। बट अगर क्वेश्चंस के अंदर आप देखते हैं यहाँ पर, तो यहाँ पे देखो क्लियरली मेंशन्ड है, यहाँ पे लिबर्टी, इक्वालिटी, जस्टिस है, देख सकते हैं। सोशलिस्ट उसमें नहीं है। सोशलिस्ट कब आया? अभी हमने ऊपर फर्स्ट क्वेश्चन देखा फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा। तो क्वेश्चन टू का जो आंसर जाएगा that will be option C, the socialist, that will be the correct answer in this case. ठीक है, तो ये ध्यान देना है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which amendment act introduce the changes in the preamble to the Indian constitution. अभी हमने देखा जो प्रियम्बल के अंदर जो चेंजेस आया है, अमेंडमेंट हुआ है, वो किस अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा आया है? वो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1976 के द्वारा आया। और इसी को हम लोग क्या कहते हैं? इसी को हम लोग मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहते हैं। ठीक है, मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी इसको कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसके अंदर बहुत सारी चीज़ों के अंदर बदलाव लेकर के आ गया था। प्रियम्बल में तो आया ही था, उसके अलावा बाकी चीज़, और ये जो है ये बोला भी जाता है, ये जो बदलाव आया था कौन से कमेटी के रिकमेंडेशन से आया था, तो वो भी ध्यान देना है आपको, that is Swaran Singh commission.
स्वर्ण सिंह कमीशन के रिकमेंडेशन से ये चेंजेस देखने को भी हमें मिले थे। और आप देखोगे भी आगे जो टेन फंडामेंटल ड्यूटीज का भी एडिशन जो है इसी फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1976 में देखने को मिलेगा, क्योंकि जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बना था तो फंडामेंटल ड्यूटीज तो थे ही नहीं, तो ये आपको ध्यान देना है, राइट। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The preamble of our constitution reads as, हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन अभी हमने पढ़ा भी है, यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में क्या है, देखिए क्या रीड करते हैं, that is sovereign, socialist, secular, democratic and republic. तो यही क्वेश्चन पूछा गया है यहाँ पर कि जो प्रिएम्बल है वो क्या रीड करता है, तो ये आपको याद रखना पड़ेगा, या तो इसके लिए आप लोग ट्रिक याद कर लीजिए। तो आइए इसके लिए एक ट्रिक है, आप ट्रिक से इसको याद कर सकते हैं, इसका ऑर्डर भी आपको याद रहेगा। सो सो कर सेकंड रेस में आया, जो पहला सो है इसका मतलब हो गया आपका सोवरन, दूसरा सो जो हो गया इसका हो गया सोशलिस्ट, ठीक है, और फिर जो सेकंड है S E C that is the secular, फिर डी जो है सेकंड के अंदर दो आपको नजर आएगा, डी का मतलब हो गया डेमोक्रेटिक, एंड रेस, रेस का आर जो है that is for the republic, ठीक है ना। तो ये ट्रिक है, इस ऑर्डर में आप लोग याद कर सकते हैं, सो सो कर सेकंड रेस में आया, ठीक है। So means sovereign, so means socialist, S E C means secular and D for democratic and R for republic. तो ये ट्रिक है, थोड़ा याद रखेंगे तो इस टाइप के क्वेश्चन आप इजीली कर पाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which amendment of the Indian constitution inserted two word socialist secular, है ना, कौन सा अमेंडमेंट हुआ था, that is forty second amendment act 1976। तो यही जो क्वेश्चन आप देख सकते हैं 1976 का जो अमेंडमेंट हुआ, इसके किस किस टाइप के क्वेश्चन बन सकते हैं। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, for which of the following judgment the Supreme Court of India the Kesavananda Bharati versus state of Kerala case is inserted a landmark. आपको ये बताना है जो केशवानंद भारती का जो केस हुआ था, ये जो केस था बेसिकली अभी तक का सबसे लार्जेस्ट बेंच का जज माना जाता है। थर्टीन जजेस के बेंच ने ये अपना लैंडमार्क फैसला जो है, जजमेंट जो है वो सुनाया था। थर्टीन जज के बेंच में अभी तक का सबसे बड़ा ये बेंच है। That was on the twenty fourth April 1973। इस जजमेंट में seven is to six ratio से जो जजेस जो थे उन्होंने अपना जजमेंट दिया था। जजमेंट में ये दिया था जो पार्लियामेंट है वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर किसी भी प्रोविजन को वो चेंज कर सकती है, बट बेसिक स्ट्रक्चर के साथ छेड़छाड़ नहीं कर सकती, बेसिक स्ट्रक्चर को चेंज नहीं कर सकती। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे बेसिक स्ट्रक्चर से रिलेटेड एक ही ऑप्शन नजर आ रहा है, that is option D, that is a basic structure of the constitution. तो हमारा सिक्स का डी चला जाएगा। आइए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Next question, in which amendment the word socialist, secular and unity integrity of the nation were added. Obviously बात है, this is the forty second amendment act. Forty second amendment act 1976 में ही इसका एडिशन हुआ था। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कंसिडर द फॉलोइंग वर्ड्स। अब ये फॉलोइंग वर्ड्स है, इसको आपको ऑर्डर के अंदर जो लगाना है कि प्रेम्बल में क्या आया था। आप जैसे मैंने ट्रिक बताया था आपको सो सो कर, तो पहले सो से क्या था, सॉवरन था, तो सबसे पहले सॉवरन आएगा तो ये तीन पहला आ जाएगा, सबसे ऑर्डर आपको बता रहा हूँ सॉवरन। फिर दूसरे सो से सोशलिस्ट था तो फिर वन आएगा, फिर सोशलिस्ट के बाद सो सो कर सेकंड, फिर सेक्युलर आएगा that is 4 3 1 4। Second में दूसरा डी भी आएगा that is democratic, तो 2, तो डेमोक्रेटिक, तो ये ऑर्डर हो जाएगा 3 1 4 2। तो ऑप्शन ए जो होगा बेसिकली 8 का वो हमारा करेक्ट चला जाएगा। तो इस तरीके से ट्रिक याद रहेगा तो आपको ऑर्डर भी याद रहेगा और वो वर्ड्स भी आपको याद रहेगा, राइट। तो इसलिए ध्यान दीजिए। I India the ideals objective obtained in the preamble of the Indian Constitution have been further elaborated in the chapter. आपको ये बताना है जो हमारा आइडियल्स ऑब्जेक्टिव है प्रिएम्बल के अंदर वो फर्दर कहाँ पे एलाबोरेटेड है। वो हम बात करें डीपीएसपी पे भी एलाबोरेटेड है, उसका फंडामेंटल राइट है, फंडामेंटल ड्यूटीज। तो ऑप्शन सी जो है वो करेक्ट चला जाएगा, इसका 9 का करेक्ट आंसर जाएगा that is option C, DPSP, fundamental rights and fundamental duties. आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which among the following is correctly expression in the term secular India. तो यहाँ पे सेक्युलर का मतलब बताने, कभी कभार ऐसे क्वेश्चन बन जाते हैं, what do you mean by the secular का मतलब है state has no religion. So option D will be correct in this case, there is no religion of the state in India, right. तो जैसे ये थे प्रियम्बल से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, वीडियो लंबी ना हो जाए तो इसलिए हम प्रियम्बल से रिलेटेड और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम नेक्स्ट वीडियो में लेकर के आएंगे। So dear students, see in the next video, till then bye bye.